Welcome to study IAS. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Sagar Nidhi के बारे में। Sagar Nidhi बेसिकली इंडिया का Ocean Research Vessel है। अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर ये Ocean Research Vessel जो है वो क्या काम करते हैं, किस लिए ये इंपॉर्टेंट होते हैं, ये बारे में। ओके, जैसे कि मान लीजिए हर एक कंट्री है तो उसको थोड़ी बहुत जो रिसर्च है अपनी वो करनी होगी ओशियन में, या फिर आप कह सकते हैं सी लेवल पे। और उन सी लेवल पे करने के लिए वो लोग अब ऐसा तो है नहीं कि बार बार वो एक बोट लेंगे और बोट लेके वो जाएंगे ओशन में और रिसर्च करके वापस आ जाएंगे। उन्हें एक ऐसा व्हीकल चाहिए होता है जहाँ पे वो रह सके, थोड़ा आप कह सकते हैं अगर उन्हें और डीप डाइव जाना पड़े तो उसकी मदद से वो जा सकें, अगर उन्हें आप कह सकते हैं लंबे सफ़र पे जाना हो तो वो उससे जा सकें। और इस टाइम पे वो लोग कोई भी आप कह सकते हैं यहाँ पे और कोई व्हीकल यूज़ नहीं करते, क्योंकि कोई बोट अगर होगी, कोई आप कह सकते हैं यहाँ पे कोई और व्हीकल होगा तो वो इतना कैपेबल नहीं होगा, वो आप कह सकते हैं इतनी सारी चीज़ों को कैरी आउट नहीं कर सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे वेसल बनाए जाते हैं। ये ऐसे वेसल होते हैं जिन्हें यूज़ करवाया जाता है कोई भी अगर ओशियन से रिलेटेड रिसर्च होती है, स्टडीज़ होती हैं उनके लिए। इसके अंदर साइंटिस्ट होते हैं, काफ़ी सारे ऐसे इक्विपमेंट होते हैं जो कि उनकी रिसर्च में उन्हें मदद करते हैं। तो ऐसा ही एक इंडिया का Sagar Nidhi है। ओके, इसी के बारे में हम लोग अपनी आज की वीडियो में सारी बातें इन डिटेल पढ़ने वाले हैं। इसीलिए दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, और अगर आपके कोई डाउट रहते हैं या फिर आप सोचते हैं कि आपको कुछ चीज़ पूछनी है तो वो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। डेफिनेटली मैं आपके लिए वो डाउट जो है वो क्लियर करूंगा। ओके, अब बढ़ते हैं वीडियो पे, लेकिन उससे पहले Unacademy की तरफ से टॉप 20 में 7 रैंकर, टॉप 50 में 15 एंड ओवरऑल यहाँ पे 170 से ज़्यादा बच्चों ने इस एग्जाम को क्रैक करा था Unacademy के साथ मिलके। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं तो ज़रूर से यहाँ पे एनरोल कीजिए। Unacademy आपको प्रोवाइड करवाता है गाइडेंस टॉप एजुकेटर के थ्रू पे, comprehensive test series, high quality का मटेरियल, डाउट क्लियरिंग और आंसर राइटिंग सेशन होते हैं आपके, और कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज करवाया जाता है करंट अफेयर का। आप लोगों को पता होगा यहाँ पे करंट अफेयर कितना इंपॉर्टेंट रहता है आपके एग्जामिनेशन के लिए। दोस्तों STUDY IAS आपके लोगों के लिए थोड़ा स्पेशल लेके आया है एडिशनल 10% का डिस्काउंट। अगर आप लोग हमारा कोड STUDY IAS use करते हैं तो आप लोग को अपने कोर्सेज पे या फिर जो भी आपका अमाउंट हुआ है उस पर तुरंत ही 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा, जिसे आप अवेल करके यहाँ पे आपकी जो भी अमाउंट रहते हैं उस पर 10% कम पैसा देना पड़ेगा आपको। ओके, अब बढ़ते हैं वीडियो पे और देखते हैं Sagar Nidhi ocean research vessel के बारे में। अभी रिसेंटली जो हमारी union ministry of earth science है उसने यहाँ पे विजिट किया था Indian subcontinent pioneer ocean research vessel ORV ship Sagar Nidhi को, और तभी से ये जो है ये न्यूज़ में रहा है। इससे पहले जो हमारी Ministry of Earth Science है जिन्होंने यहाँ पे लॉन्च करा था इंडिया का पहला manned ocean mission Samudrayaan Chennai में, और इस पर भी मैंने पूरी वीडियो कवर करी है। अगर आप लोगों ने अब तक नहीं देखी है तो जाइए आप लोग, अभी रिसेंटली यहाँ पे अपलोड करी है मैंने, तो आप लोग को पता लग जाएगा इसके बारे में पूरा। यहाँ पे मैंने कवरेज करवाया है, अच्छे से एक्सप्लेन करा है आप लोग को एक एक पॉइंट जो कि आपको पता होना चाहिए। ओके दोस्तों, तो इसलिए यहाँ पे ये न्यूज़ में है।
अब थोड़ा सा इसके बारे में कि ये जो Sagar Nidhi है ये क्या है, किस तरीके से काम करता है। देखिए दोस्तों, इसको कमीशन करवाया गया था 2008 में for the country marine research programme, मतलब कि जो भी हमारी कंट्री का मरीन रिसर्च, मरीन मतलब आप कह सकते हैं बेसिकली पानी से रिलेटेड जो बातें होती हैं उनसे, उसका ये प्रोग्राम था, उसके तहत यहाँ पे इसे कमीशन करवाया गया था। ये इंडिया का थर्ड रिसर्च वेसल है। पहले जो दो हैं वो हैं आपके सागर पूर्वी और सागर पश्चिमी। ओके, ये जो वेसल होते हैं ये कैपेबल होते हैं कि कैरी आउट कर सकें geo scientific, meteorological and oceanographic research के लिए, और इन्हें डिज़ाइन करवाया जाता है ब्लू वाटर कैपेबिलिटी के साथ, जिनकी रेंज होती है 10,000 नॉटिकल माइल, मतलब कि 19,000 किलोमीटर की, फॉर 45 डेज, मतलब कि आप कह सकते हैं इनके जो वोजेज रहते हैं वो यहाँ पे लास्ट रहते हैं 45 डेज के लिए। ब्लू वाटर कैपेबिलिटी का मतलब ये होता है कि ओशन के अंदर अगर ये लोग चाहते हैं कि इसे ऑपरेट करें और वहाँ पे आप कह सकते हैं थोड़ा बहुत टाइम लग रहा हो, या फिर जो इनका होम पोर्ट है जहाँ से आप कह सकते हैं ये निकलते हैं, अगर ये वहाँ से दूर पहुँच चुके हैं, किसी ओशन के अंदर बीच में है, मिड में है, तब भी ये कैपेबल हो, काम कर सकें, ऑपरेटेबल हो, तब यहाँ पे आप कह सकते हैं ब्लू वाटर कैपेबिलिटी बताई जाती है। तो जो हमारा ये वेसल है ये ब्लू वाटर कैपेबिलिटी पे काम करता है। ये जो है ये इंडिया का first Indian flagged research ship है, जो कि या आप कह सकते हैं जिसने यहाँ पे रीच करा है 66 डिग्री साउथ लेटीट्यूड पे, मतलब कि एंटार्क्टिक वाटर में, और इसने फेस करे हैं 11 स्ट्रॉम। आप मान सकते हैं एक स्ट्रॉम आते ही जहाज जो है वो अलट पलट जाता है, पर इसने 11 जो है उसे फेस करा है। 73 nautical mile hour wind speed को इसने यहाँ पे आप कह सकते हैं जो सहा है, और काफ़ी सारे ऐसे जो है हारेस्ट कंडीशन को इसने यहाँ पे विटनेस करा है। हमारी जो Ministry Of Earth Science है इसने एट प्रेजेंट 6 ship Sagar Nidhi, Sagar Manjusha, Sagar Kanya, Sagar Sampad, Sagar Tara और सागर अन्वेषिका, इसको आप कह सकते हैं यूज़ करवाया जाता है काफ़ी सारी ओशन की स्टडीज़ पे, एप्लीकेशन पे, और इसके अंदर काफ़ी सारी आप कह सकते हैं ओशन ऑब्जर्वेशन आती हैं। ओके, तो ये सारी जो शिप हैं आप कह सकते हैं यूज़ करवाई जाती हैं जितने भी यहाँ पे ओशन की स्टडीज़ होती हैं, पता लगाना हो, कोई रिसर्च हो, ओशन किस तरीके से काम करता है, तो उन पे इन्हें यूज़ करवाया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके सिग्निफिकेंस के बारे में कि क्या ज़रूरत है या फिर किस लिए ये रिक्वायर्ड रहता है। तो ऐसे जो रिसर्च वेसल होते हैं या फिर आप कह सकते हैं ऐसी जो रिसर्च शिप होती हैं, इन्हें आप कह सकते हैं यूज़ करा जाता है एक्सप्लोर करने के लिए, हार्नेस करने के लिए ओशन रिसोर्सेज को। आप सब जानते होंगे जैसे कि ब्लू इकोनॉमी चलता रहता है, और साथ ही साथ यहाँ पे कि हम पार्टिसिपेट कर सकें रिसर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन के अंदर, और जो इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है हमारे डीप ओशन मिशन का, उसके लिए भी ऐसी जो रिसर्च वेसल होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। इन्हें यूज़ किया जाता है for launching tsunami monitoring system के लिए। रिमोटली ऑपरेबल व्हीकल्स होते हैं ये, जो कि आइडेंटिफाई करते हैं माइंस को और गैस हाइड्रेट्स को।
साथ ही साथ इन्हें यूज़ करवाया जाता है काफ़ी सारी ओशियनिक स्टडीज़ के लिए, फ्यूल पे जो होती हैं, और जितने भी यहाँ पे आप कह सकते हैं फ्यूचर गैस हाइड्रेट होते हैं उनके लिए। कुछ ऐसी रिसर्च आप कह सकते हैं साइंटिफिक एविडेंस जो कि बताता है कि जो ओरिजिन हुआ है लाइफ का, ज़िंदगी का, वो कैसे हुआ है, और कुछ ऐसे क्योर जो कि काफ़ी सारे क्रोनिक डिजीज़ के लिए हैं, ऐसी डिजीज़ जो कि एक साल से ज़्यादा रहती हैं, उन सभी के लिए आप कह सकते हैं यहाँ पे यूज़ किया जाता है। ओके, बेसिकली आप मान सकते हैं जो भी रिसर्च होती है, जो स्टडीज़ होती हैं, वो सब इनकी मदद से काफ़ी आसान हो जाती हैं। अब बात करते हैं ministry of earth and sciences के बारे में। देखिए दोस्तों, ये जो है ये मैंडेट करवाती है और प्रोवाइड करवाती है weather, climate and ocean and seismological services को, और हार्नेस करवाती हैं हमारे जितने भी लिविंग और नॉन लिविंग रिसोर्सेज हैं उनके लिए। इसके अंदर इन्वॉल्व रहती हैं जितने भी यहाँ पे डेवलपमेंट होती हैं, जो भी ओशियन टेक्नोलॉजी के लिए या फिर ओशियन सर्वे हो जो कि होते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन पे, या फिर जितने भी यहाँ पे डीप ओशियन या फिर मिनरल एनर्जी होती हैं उनके बारे में कोई बातें हों, तो ये सारी आप कह सकते हैं डेवलपमेंट जो है वो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस करवाती है। आप कह सकते हैं जो आपकी national institute of technology Chennai है वो मैंडेटेड करवाती है और डेवलप करी है उसने ऐसी टेक्नोलॉजीज़ को जो कि यहाँ पे सस्टेनेबल हार्वेस्टिंग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं लिविंग और नॉन लिविंग रिसोर्सेज पे ओशियन के लिए। ओके, तो ये सब आप कह सकते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहते हैं इनके बारे में। तो यही थी वीडियो पूरी आज की, जहाँ पे अभी आपको पता लग गया होगा कि Sagar Nidhi क्या है, किस तरीके से वो इंपॉर्टेंट है हमारी पूरी ही इंडिया की ओशन स्टडीज़ को लेके, ब्लू इकोनॉमी को लेके। तो ये सारी बातें हैं। ओके, अगर दोस्तों अभी आपके कोई डाउट रहते हैं तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।